तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का काव्यखंड। जी हाँ, गद्य खंड में तेरह चैप्टर था और वन बाई वन करके पूरा का पूरा चैप्टर यानी कि तेरह का तेरह चैप्टर मैं आप लोगों को ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ। ठीक है, अब आज के इस वीडियो से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है काव्यखंड यानी कि ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का काव्यखंड। काव्यखंड का सबसे पहला चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है kadbak. नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा kadbak ये क्या, कैसा चैप्टर है, इंटरेस्टिंग भी लग रहा होगा, थोड़ा बोरिंग भी, मतलब आप लोगों को लग रहा होगा कि बोरिंग होगा कि इंटरेस्टिंग होगा, पता नहीं। तो यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये चैप्टर है। कविता है ये, kadbak नाम का कविता, काव्यखंड है ना, काव्यखंड में काव्य ही आता है यानी कि कविता ही हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो काव्यखंड में हम लोग सबसे पहला कविता पढ़ने वाले हैं kadbak को, जिसके लिखने वाले कौन हैं, Malik mohammad jaysi, यानी कि इस कविता के कवि हैं Malik mohammad jaysi। और याद रखिएगा Malik mohammad jaysi जो है ना, इनका बायां आँख और कान नहीं है, मतलब ना तो ये बाएं आँख से देख सकते हैं और ना ही ये बाएं कान से सुन सकते हैं, ठीक है। मतलब इनके पास सिर्फ एक ही आँख है और एक ही आँख से ये कविताएं लिखते हैं और इतनी ज़्यादा इनकी प्रचलित कविताएं हैं ना कि ये बहुत ही ज़्यादा प्रचलित हुए कविता के दुनिया में, ठीक है। तो ये अपने आप के ऊपर आप बोल सकते हैं लिखे हैं कविता। इस चैप्टर में दो kadbak आप लोगों को पढ़ना है, यानी कि दो खंड है, कविता का दो खंड दिया है। पहले खंड में Malik mohammad jaysi बताए हैं कि इंसान का रूप मायने नहीं रखता है, गुण मायने रखता है। चेहरा कितना भी हो, बदसूरत ही क्यों ना हो, लेकिन अगर आपके पास गुण है, हुनर है, काबिलियत है, तो आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। और दूसरे kadbak में यानी कि दूसरे खंड में Malik mohammad jaysi जो है वो बताए हैं कि अगर इंसान मर भी जाता है ना, लेकिन अच्छा कर्म करके मरे तो उसका नाम लिया जाता है, ठीक है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को पढ़कर और बताती हूँ, हर एक एक लाइन को पढ़कर अच्छे तरीके से हिंदी में उसका अर्थ मैं आप लोगों को बताऊंगी। और मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ कि इस चैप्टर को पढ़ लेने के बाद एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव, आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। सारे क्वेश्चन को हंड्रेड परसेंट करेक्टली बनाकर आप लोग आएंगे। So without any delay let's go to start. और हाँ, वीडियो को स्टार्टिंग में ही आप लोग लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे। लाइक एक ही बार कीजिएगा क्योंकि दो बार करेंगे तो अनलाइक हो जाएगा। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोग को पढ़कर बताती हूँ, हर एक एक पंक्ति का मैं हिंदी में अर्थ बता रही हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं पहला kadbak पढ़ूँगी, यानी कि पहला जो खंड है वो पढ़ूँगी, और फिर उस सेकेंड हम लोग मतलब दूसरे खंड पर जाएंगे। तो देखिए पहले kadbak में Malik mohammad jaysi लिखे हैं, और हाँ आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई भी देगा, जो जो मैं पंक्ति पढ़ूंगी ना वो वो पंक्ति आप लोग को स्क्रीन पर शो होगा, तो आप लोग भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए लिखे हैं कि एक नैन कवि मोहम्मद गुनी, सोई बिमोहा जेई कवि सुनी। इसका मतलब क्या, कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया, लेकिन मैं आप लोगों को समझाती हूँ।
एक नयन कवि मोहम्मद गुनी। गुनी का मतलब होता है गुणी, यानी कि जिस व्यक्ति के अंदर गुण हो, गुणशाली व्यक्ति को कहते हैं गुनी। सोई का मतलब होता है वही, जेई का मतलब होता है जिसने। ठीक है, यहाँ पर बोला जा रहा है, इस पहली पंक्ति में बोला जा रहा है कि वही Malik mohammad jaysi, कवि जो है ना अपने आप को बोल रहे हैं, यानी कि Malik mohammad jaysi अपने आप को बोल रहे हैं कि ये वही Malik mohammad jaysi है जिसके पास एक नयन यानी कि एक आँख नहीं है, यानी कि बाईं आँख नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी Malik mohammad jaysi के पास क्या है, गुण है, गुणशाली है, मतलब Malik mohammad jaysi के पास हुनर है, काबिलियत है। और इसीलिए वही Malik mohammad jaysi अपनी कविताओं से सभी लोगों का मन जो है मोह लेता है। मतलब इतनी प्रचलित कविताएं लिखता है Malik mohammad jaysi कि सभी लोगों का दिल जीत लेता है, सभी लोग सुनना पसंद करते हैं। तो भले ही Malik mohammad jaysi के पास एक नयन नहीं है, लेकिन उसके पास गुण है, वो गुणशाली व्यक्ति है जो कि अपनी कविताओं से सभी लोगों का मन मोह लेता है। इतनी प्रचलित कविताएं लिखता है कि चांद जैस जग विधि अवतारा, दिन कलंक किन उजियारा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जैस का मतलब होता है जैसे, विधि का मतलब होता है विधाता यानी कि ईश्वर, और जग का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे संसार, दुनिया, ठीक है। और, और तारा का मतलब होता है जन्म देना, और दिन का मतलब होता है, दिना का मतलब होता है दिया, और उजियारा का मतलब होता है उजाला। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो इस संसार का विधाता है, यानी कि इस जग का, जो इस जग को बनाने वाला है, यानी कि ईश्वर जो है ऊपर वाला, ठीक है, यानी कि जो विधाता है उसने चांद को जन्म दिया है, और ये वही चांद है जो अपनी रोशनी से पूरे जग को उजियारा किए रहता है, यानी कि उजियारा का मतलब क्या, उजाला किए रहता है। चांद की रोशनी से पूरा जग जगमगा उठता है, लेकिन फिर भी अगर आप लोग चांद को देखे होंगे तो चांद पर भी क्या दिखाई देता है, कलंक यानी कि धब्बा दिखाई देता है। भले ही चांद पूरी जग को, पूरे संसार को रोशन करता है, उजियारा करता है, लेकिन फिर भी चांद के ऊपर क्या है, धब्बा है, यानी कि कलंक है। जग सुजा एकई नयनाहा, उआ सुख असनख्तन माहा। यहाँ पर बोला जा रहा है कि सुख है, सुख का मतलब आप समझिए शुक्र नामक तारा, ठीक है, तो और नख्तन माह का मतलब होता है नक्षत्रों के मध्य। तो जिस तरह एक शुक्र नामक तारा नक्षत्रों के मध्य वो भी उदित हुए हैं, यानी कि वो भी उजाला किए हुए हैं, और जिस तरह चांद भी रोशनी देकर उसमें कलंक यानी कि धब्बा पाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह Malik mohammad jaysi भी है, इसके अंदर भी कलंक है यानी कि धब्बा है। इसका भी एक आँख नहीं है, लेकिन एक आँख से भी, एक आँख नहीं रहने के बावजूद भी दूसरे आँख से यानी कि एक आँख से पूरे कविता जगत में उजियाला किए हुए हैं, उजियारा किए हुए हैं। यानी कि Malik mohammad jaysi के पास भले ही एक आँख नहीं है, गुण है, गुणशाली व्यक्ति है Malik mohammad jaysi, और इसीलिए ये इतनी प्रचलित कविताएं लिखता है कि पूरे कविता जगत को इनकी कविताएं जो है ना उजाला कर देती हैं।
सभी लोग इनकी कविताओं को सुनना पसंद करते हैं। ठीक है, वही बोला जा रहा है कि जो लही जग सुझा एक ही नयना, मतलब एक ही नयन, एक ही नयन से ये भी कविता जगत को उजाला कर देते हैं Malik mohammad jaysi अपनी कविताओं से। जो लही अम्बही डाब न होई, तो लही सुगंध बसाई न सोई। क्या खूबसूरत तरीके से Malik mohammad jaysi लिखे हैं। बोल रहे हैं कि जो लही यानी कि जब तक, अम्बई मतलब आम में, और डाब का मतलब होता है आम का नुकीलापन, जिससे हमें पता चलता है कि आम मीठा है या फिर नहीं। आप लोग तो आम खाते होंगे ना, तो आप लोग आम को देखकर बता सकते हैं कि आम मीठा है या फिर नहीं। तो कैसे बताते हैं आप? आम के डाब को देखकर बताते हैं, यानी कि आम के नुका, नुकीलापन को देखकर बताते हैं। आम पर वो काला काला धब्बा होता है ना, उसी को आप बोल सकते हैं डाब। तो उसी को देखकर आप लोग बताते हैं कि आम क्या है, मीठा है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो लही अम्बही डाब न हुई, यानी कि जब तक आम में डाब नहीं होगा तब तक वो आम मीठा नहीं कहलाएगा। आम में डाब को ही देखकर पता चलता है कि आम क्या है, मीठा है। यानी कि आम का मीठा होने के लिए, उसमें से मीठा का सुगंध आने के लिए ज़रूरी है कि आम पर डाब हो। बिल्कुल उसी तरह Malik mohammad jaysi बोल रहे हैं कि बिल्कुल उसी तरह मेरे साथ भी है, मेरे अंदर भी एक कलंक है, मेरे अंदर भी एक डाब है कि मेरा एक आँख नहीं है, और इसीलिए मैं इतना ज़्यादा कविता की दुनिया में प्रचलित हूँ, फेमस हूँ। कि न समुद्र पानी जो खारा, तो अति भेऊ असूझ अपारा। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अपने फीलिंग्स, अपने जज्बातों, अपने भावनाओं को उतार दिए है Malik mohammad jaysi. देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि किना समुद्र पानी जो खारा, तो अति भेऊ असूझ अपारा, यानी कि ये जो समुद्र का पानी है, इस दुनिया में पानी, जो समुद्र का पानी अगर वो खारा नहीं होता ना, खारा नहीं होता, पीने योग्य होता, मीठा होता, तो सभी लोग पीकर ख़त्म कर दिए रहते, इस दुनिया में फैला हुआ नहीं होता। आप लोग जानते हैं ना कि पृथ्वी के तीन हिस्से में समुद्री समुद्र यानी कि पानी ही पानी है, तो वो खरा है। अगर खरा नहीं होता, पीने योग्य होता, पीने लायक होता, मीठा होता, तो सभी लोग उसको ख़त्म कर दिए रहते पीकर, लेकिन वो खरा है, इसीलिए इस दुनिया में फैला हुआ है, ठीक है, अपार फैला हुआ है। तो उसी तरह Malik mohammad jaysi के साथ भी है, अगर उनका एक आँख नहीं है ना, इसी वजह से वो और भी ज़्यादा प्रचलित और फेमस है। उनका एक आँख नहीं होने की वजह से वो और भी ज़्यादा प्रचलित हो गए, फेमस हो गए। वही यहाँ पर बताना चाह रहे हैं कि अगर पानी खारा नहीं होता तो सभी लोग पीकर ख़त्म कर देते, पानी अगर खारा नहीं होता तो इस दुनिया में फैला नहीं होता। बिल्कुल उसी तरह अगर मेरे पास एक आँख नहीं होता मैं तो मैं इतना ज़्यादा प्रचलित नहीं होता, ठीक है। जो सुमेरु त्रिशूल विनाशा, भा कंचनगिरी लाग आकाशा। बोल रहे हैं कि अगर सुमेरु के पर्वत पर त्रिशूल नहीं लगाया जाता तो वो सोने का नहीं होता। जो लही घरी कलंक न पारा, कांच होई नहीं कंचन करा। कांच का मतलब होता है कच्चा सोना, कलंक का मतलब होता है कोयला। यानी कि जिस तरह कच्चे सोने को कोयले के ताप पर तपाकर खरा किया जाता है तब उससे कड़ा या फिर तरह तरह के जेवर बनता है, बिल्कुल उसी तरह इंसान को भी तपना पड़ता है सफल व्यक्ति बनने के लिए। अगर आप लोगों को सफल बनना है, सफल एक सक्सेसफुल पर्सन बनना है, तो आपके ज़िंदगी में कठिनाइयाँ आएंगी, संघर्ष आएंगी, जिसमें आप लोगों को तपना होगा, उनसे लड़ना होगा, तभी आप जाकर सफल होंगे। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कच्चा सोना को तपा कर खरा बनाया जाता है, तब उससे जाकर जेवर, तरह तरह के डिज़ाइन का हार, झुमका, कड़ा वगैरह बनता है। क्यों? क्योंकि सोने को तपना पड़ता है, तब उतना खूबसूरत डिज़ाइन बनता है। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक और एग्जाम्पल देकर समझाती हूँ। अगर मैं सोने के बिस्किट को गले में यूं ही लटका कर घूमती फिरूँ तो सब लोग क्या कहेंगे कि पागल हो गई है, इसके पास सोने का बिस्किट है लेकिन गले में घूमती फिर रही है लेकर लटका कर। इसी तरह अब मैं उसी सोने के बिस्किट को सोनार के पास लेकर गई और उसको एक खूबसूरत गले का हार बनवा ली, एकदम खूबसूरत डिज़ाइनदार, और तब उसको पहनकर गले में और मैं घूमूंगी तो सब लोग क्या बोलेंगे कि वाह कितना खूबसूरत, अति सुंदर सोने का हार है, मतलब कितना खूबसूरत। तो कितना वैल्यू में परिवर्तन आया, एक सोने का बिस्किट से सोने के हार में, यानी कि खूबसूरत हार में तब्दील होने के लिए, परिवर्तन होने के लिए सोने को कितना तपना पड़ा होगा। वो जो सोनार है उस सोने के बिस्किट को कितना पीटा होगा, उसको कितना कोयले की आग में तपाया होगा, तब जाकर वो एक खूबसूरत सोने का हार का रूप लिया होगा। बिल्कुल उसी तरह इंसान को अपने ज़िंदगी के संघर्षों की आग में तपना पड़ता है, तभी वो एक सफल इंसान बनता है। ठीक है, एक नैन जस दर्पण और ते ही निर्मल भाऊ, सब रूपवंत गही, गही मुख जो वही कई चाऊ। यहाँ पर बोला जा रहा है कि Malik mohammad jaysi एक नयन के ऐसे दर्पण हैं, यानी कि एक आँख के ऐसे दर्पण हैं जिसमें सभी रूपवंत व्यक्ति जिन, जिनका जो रूप है ना बहुत ही खूबसूरत है, यानी कि जितने भी खूबसूरत लोग हैं, रूपवंत व्यक्ति उसी दर्पण में आकर देखते हैं। यानी कि Malik mohammad jaysi एक नयन के ऐसे दर्पण हैं, एक ऐसे शीशा है, एक ऐसे दर्पण है जिसमें सभी रूपवंत व्यक्ति आकर उस दर्पण में अपना मुख को देखते हैं, ठीक है, अपने चेहरे को देखते हैं। तो ये हो गया पहला kadbak, ये लास्ट पंक्ति था और यहाँ पर हो जाता है पहला खंड कंप्लीट। अब चलिए दूसरे खंड को समझते हैं, दूसरे kadbak को समझते हैं। अब देखिए इसके स्टार्टिंग में लिखे हैं Malik mohammad jaysi, Mohammad यही कभी जोरी सुनावा, सुना जो प्रेम पीर गपावा। Malik mohammad jaysi जो है ना वो प्रेम पीर नाम का एक कविता लिखे थे, तो उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किए हैं कि Malik mohammad jaysi ने प्रेम पीर नाम की कविता को इस तरह जोड़ जोड़ कर लिखा है और लोगों को सुनाया है कि जिसने भी उस प्रेम पीर नाम की कविता को सुना है ना, उसने प्रेम के पीर यानी कि प्रेम के पीड़ा को अनुभव किया है, प्रेम के पीड़ा को समझा है कि आखिर प्रेम का पीड़ा क्या होता है।
अभी कुछ लड़के और लड़कियां प्रेम नाम के शब्द को, प्यार नाम के शब्द को इतना बदनाम कर दिए ना कि अगर आप पॉजिटिवली बोलोगे प्रेम तो भी लोग जो है ना उसको नेगेटिव नेगेटिव तरीके से ही लेते हैं, ठीक है। ये कुछ लोग होते हैं, कुछ लड़के लड़कियां होती हैं। फिलहाल यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर बोल रहे हैं Malik mohammad jaysi कि मैंने प्रेम के पीर नाम की कविता को इस तरह लिखा है जोड़ जोड़ कर और लोगों को सुनाया है कि जिसने भी इस कविता को सुना है उसने प्रेम के पीड़ा को अनुभव किया है, समझा है। जोरी लाई रकत के लेई गाढ़ी प्रीति नैनजल भेई। यहाँ पर Malik mohammad jaysi बोल रहे हैं कि मैंने अपने प्रेम के पीर नाम की कविता को रकत के लेई यानी कि खून के लेई से जोड़ा है। जिस तरह एक कागज़ को चिपकाने के लिए, जोड़ने के लिए, किताबों को जोड़ने के लिए लेई यानी कि गोंद का यूज़ किया जाता है, बिल्कुल उसी तरह मैंने अपने प्रेम के पीर नाम के कविता को जोड़ने के लिए, सृजने के लिए अपने रकत के लेई का यूज़ किया हूँ। मतलब अपने रकत के लेई से मैं अपने कविता को सृजा हूँ। गाढ़ी प्रीति नयन जल भेई यानी कि मैं अपने आँख के आंसुओं से कविता को भिगोया हूँ। और मन जानी कवित अस किन्हा मकू यह रहे जगत मन चिन्हा। बोल रहे हैं कि मैंने प्रेम के पीर नाम की कविता को, मैंने इस कविता को ये सोच कर लिखा है कि भले ही मैं इस जगत में रहूं या फिर ना रहूं, लेकिन इस कविता से मेरी पहचान इस जगत में बनी रहे, इस संसार में बनी रहे, ठीक है। कहाँ सो रतन सेनी अस राजा, कहाँ सुवासी बुद्धि उपराजा, कहाँ अलाउद्दीन सुल्तानु, कहाँ राघव जई किन बखानु, कहाँ सुरूप पद्मावती रानी, कोई न रहा जग रही कहानी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कहाँ गए वो रतन सेनी राजा, कहाँ गए वो सुआ जो बुद्धिमान थे, कहाँ गया वो अलाउद्दीन जो सुल्तान था, वो सुल्तान अलाउद्दीन कहाँ गया, कहाँ है वो राघव चेतन, कहाँ है सुरूप पद्मावती रानी यानी कि रूपवती पद्मावती रानी कहाँ है, कोई नहीं रहा, जग रही कहानी यानी कि जगत में सिर्फ उनकी कहानी रही, बाकी सभी लोग इस दुनिया को छोड़कर चले गए। धनी सो पुरुख जस कीर्ति जासु, फूल मरे पर मरे न बासु। बोला जा रहा है कि जिस तरह फूल मर जाने के बाद, फूल के मुरझा जाने के बाद उसका बास जो है ना वो ख़त्म नहीं होता है, उसका बास रहता है यानी कि उसका सुगंध रहता है। बिल्कुल उसी तरह इस दुनिया में धनी व्यक्ति वही है जिसके मर जाने के बाद भी इस संसार में, इस जगत में सम्मान के साथ उसका नाम लिया जाता हो। अब देखिए ये लास्ट लाइन है, केई न जगत जस बेचा, केई न लीन जस मोल, जो यह पढ़े कहानी हम सवरे दुई बोल। यहाँ पर बोला जा रहा है कि केई न जगत जस बेचा यानी कि इस जगत में यश यानी कि पहचान को कोई ना तो बेच सकता है और ना ही खरीद सकता है।
जो यह पढ़े कहानी हम सवरे दुई बोल। Malik mohammad jaysi अपने आप को बोल रहे हैं कि मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि मेरे इस कहानी को, मेरी इस कविता को जो भी पढ़ेगा वो मेरे सम्मान में दो शब्द ज़रूर बोलेगा, मतलब मेरी दो शब्द तारीफ़ ज़रूर करेगा। ठीक है, तो ये लास्ट पंक्ति थी और यहाँ पर दूसरा kadbak भी ख़त्म हो जाता है। ये दो खंड था और ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का जो चैप्टर नंबर 1 कबड़, kadbak नाम का ये जो चैप्टर है ये पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। लेकिन हाँ, अभी हम लोग Malik mohammad jaysi के बारे में नहीं पढ़े हैं कभी, यानी कि Malik mohammad jaysi के बारे में पढ़ना ज़रूरी है, आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। तो चलिए इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। और हाँ, आप लोग सबसे पहले वीडियो को शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके। अभी तक आप लोग शेयर नहीं किए हैं तो शेयर करें, लाइक करें वीडियोज़ को, और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरे रोज आने वाली ऑल वीडियो कॉल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। अगर जो कुछ भी मैं आप लोग को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिख कर बताएँ कि हाँ चीज़ें समझ में आ रही है, और वीडियो को लाइक कर दिया करें। ठीक है, तो चलिए kadbak नाम का चैप्टर तो कंप्लीट हो गया, Malik mohammad jaysi के बारे में समझते हैं। So without any delay let's go to start. अब आइए हम लोग Malik mohammad jaysi यानी कि लेखक के बारे में समझ लेते हैं। ये इनका इमेज है, उतना क्लियर भी नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी अनुमान लगा सकते हैं कि इन मतलब ये इसी तरह होंगे, पतले करके होंगे, जिस तरह मतलब देखने से हुलिया का पता चल जा रहा है, इसी तरह इसी टाइप के होंगे वो। तो Malik mohammad jaysi का जन्म हुआ था पंद्रहवीं सदी उत्तरार्ध, अनुमानतः चौदह सौ बानवे, मतलब पंद्रहवीं सदी के लास्ट में अनुमान लगाया गया कि चौदह सौ बानवे में इनका जन्म हुआ होगा। ये कंफर्म नहीं है कि चौदह सौ बानवे में ही हुआ है, नहीं, ये अनुमान लगाया गया है कि चौदह सौ बानवे में Malik mohammad jaysi का जन्म हुआ होगा। और इनका निवास स्थान उत्तर प्रदेश कबर अमेठी का जायस है, यानी कि ये मूल निवासी कहाँ के थे, तो जायस नाम के जगह के मूल निवासी थे, जायस के, उत्तर प्रदेश में जो है। और निधन की बात कर लें तो पंद्रह सौ अड़तालीस, ये भी अनुमानतः है, मतलब कंफर्म नहीं है, अनुमान लगाया गया कि हाँ पंद्रह सौ अड़तालीस में Malik mohammad jaysi का इंतकाल हो गया होगा, निधन हो गया होगा। ठीक, पिताजी का नाम है, दो नाम है, मलिक शेख ममरेज़ और मलिक राजे अशरफ। याद रखिएगा ये दोनों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों में से कोई भी ऑप्शन में दे देगा और आप लोगों को बताना होगा कि इनके पिताजी का नाम क्या है। तो जो भी, जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे इनका नाम, इनके पिताजी का नाम, वो टिक कर देना है। ये भी ऑप्शन में दे सकता है, मलिक शेख ममरेज़ या फिर मलिक राजे अशरफ, दोनों में से कोई भी दे सकता है। तो ध्यान से एकदम कंसंट्रेशन के साथ आप लोग सही सही टिक लगा कर आइएगा। तो Malik mohammad jaysi के पिताजी का दो नाम था, मलिक शेख ममरेज़ और मलिक राजे अशरफ, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, गुरु का नाम भी यहाँ पर दिया गया है, सूफी संत शेख मोहिदी और सैयद अशरफ जहांगीरी, दो गुरु का नाम दिया गया है। हम लोग के भी अपने लाइफ में बहुत सारे गुरु टीचर होते हैं, तो इसी तरह इनके भी ज़िंदगी में बहुत सारे टीचर होंगे, गुरु से ये पढ़े होंगे, लेकिन मेनली इनके दो गुरु का नाम दिया गया है, सूफी संत, सूफी संत शेख मोहिदी और सैयद अशरफ जहांगीर। ठीक, वृत्ति की बात कर लें तो आरंभ में जायस में रहते हुए ये किसान का काम किए थे, किसानी किए थे और बाद में शेष जीवन फ़कीरी में बिताए। बचपन में ही अनाथ हो गए थे, साधुओं फ़कीरों के साथ भटकते हुए बचपन बीता। मतलब आप समझ सकते हैं कि Malik mohammad jaysi का जो बचपन है ना, बहुत ही दर्दनाक तरीके से बीता।
एक तरह से इनके माता पिता की मृत्यु हो गई थी, Malik mohammad jaysi अनाथ हो गए थे, तो कोई ज़रिया नहीं था इनके पालन पोषण का। तो इनका शेष जीवन जो है ना फ़कीरी में बीता, साधुओं और फ़कीरों के साथ ये भटकते हुए इनका बचपन बीता। ठीक है, व्यक्तित्व की बात कर लें यानी कि पर्सनालिटी की, इनका स्वभाव नेचर कैसा था ये देख लेते हैं। सबसे पहले तो चेचक के कारण ये रूपहीन तथा बाईं आँख और कान से वंचित, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी कि इनका बायां आँख और कान नहीं था, कारण चेचक, चेचक के वजह से, चेचक के कारण ये रूपहीन हो गए थे, यानी कि चेहरा सुंदर इनका नहीं दिखता था और बायां आँख और कान नहीं था इनका, मतलब सुन और देख नहीं सकते थे। मृदुभाषी थे, मनस्वी और स्वभावतः संत थे, यानी कि स्वभाव से संत थे। इनका नेचर कैसा था, मतलब स्वभाव से ये संत थे और मनस्वी मृदुभाषी थे, यानी कि वो हमेशा लोगों से बात करने में दिलचस्पी रखते थे, मृदुभाषी थे, यानी कि अच्छी बातें करते थे, सुंदर जो मीठी मीठी बातें होती है उस तरह से, मतलब मृदुभाषी, कभी भी डांट कर गुस्सा होकर नहीं बोलते थे, मृदुभाषी थे, मतलब कि मीठा बात करते थे। ठीक है, कृतियाँ की बात कर ले कि ये क्या क्या लिखे, कौन कौन सी कविता, कौन कौन सी किताब वगैरह। तो देखिए पद्मावत जो कि इम्पोर्टेंट है, अभी आप लोग जो kadbak पढ़े दोनों kadbak पद्मावत से ही लिया गया है, ये पद्मावत कविता से दोनों kadbak लिया गया है, याद रखिएगा। अखरावट इन्हीं का लिखा गया है, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरानामा, मसला या मसलानामा, ये सब क्या है, ये Malik mohammad jaysi की कृतियाँ हैं जो इनके द्वारा लिखा गया है। और इसके अतिरिक्त चंपावत, होलीनामा, इतरावत आदि कृतियाँ भी उल्लेख में आती है। इसके अलावा Malik mohammad jaysi की कृति यहाँ पर दिया गया है चंपावत, होलीनामा, इतरावत, ये भी इम्पोर्टेंट है।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का जो काव्य खंड का है फर्स्ट चैप्टर kadbak, ये पूर्ण रूप से कंप्लीट। आई होप आप लोगों को पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।